Welcome to Meduhub. बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Meduhub में, जहाँ पे हम लोग NEET की प्रिपरेशन करवाते हैं at a very very affordable cost. मेरा नाम है विवेक पांडे और मैं यहाँ पे आपके physics के पार्ट को, physics, अ, के खासकर इलेवेंथ वाले पार्ट को डिस्कस कर, करूँगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है बच्चों, calculus, calculus का एप्लीकेशन इन physics, हम लोग इन चीज़ों को आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी बेसिक मैथ्स की सीरीज़ में हम लोगों ने अभी तक वेक्टर्स को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था, वेक्टर्स के बेसिक्स को डिस्कस किया था। आज की क्लास में बच्चों हम लोग वेक्टर के आगे जो मैथ्स का जो एप्लीकेशन ऑफ physics है, अ, calculus का physics के अंदर, वो हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। Calculus का मतलब डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन। डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन physics में लगभग हर चैप्टर में घुसा हुआ है। तो कई बार क्लास इलेवेंथ वाले बच्चों को डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन करना तो आता है, बट उसका मीनिंग और उसको कैसे अप्लाई करना है ये समझ में नहीं आ पाता। तो आज का लेक्चर उनके इसी गैप को पूरा करने के लिए है। ऑफ कोर्स पहले मैं थोड़ा सा बेसिक से स्टार्ट करूंगा कि calculus के रूल्स क्या हैं, डिफ्रेंसिएशन के रूल्स क्या हैं, लेकिन इस बेसिक से हम लोग आगे बढ़ करके फिर एप्लीकेशन पे भी जाएंगे। ये लेक्चर वैसे तो एक घंटे का है, इसमें calculus में, अ, सारा पार्ट तो इस एक लेक्चर में नहीं हो पाएगा, तो ऐसे आगे कनेक्टेड और भी लेक्चर्स आएंगे जिसमें हम लोग बाकी चीज़ों को पूरा करेंगे। लेकिन आप बिल्कुल भी, अ, टेंशन नहीं लीजिए, पूरा calculus जितने भी लेक्चर्स में होगा पूरा आपको कवर करवाया जाएगा। तो let us start the first lecture for the calculus, for the application of calculus. तो जब भी मैं calculus शब्द यूज करता हूं, calculus वर्ड न्यूटन साहब ने यूज किया था, एंड इसके अंदर बच्चों दो ब्रांचेस हैं, दो टॉपिक्स हैं। सबसे पहला है डिफ्रेंसिएशन और दूसरा है इंटीग्रेशन। डिफ्रेंसिएशन और integration together are called as calculus. ये दोनों क्या हैं? ये दोनों मैथमेटिकल ऑपरेटर हैं, मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं।
Addition, subtraction, division, multiplication. तो जैसे अभी तक एडिशन होता था, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन होता था, वैसी क्लास इलेवेंथ में डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन, यानी ये ऐसे और ये, ये दो टर्म और ऐड हो गए। तो जैसे आप मल्टीप्लाई और डिवाइड के लिए बचपन में आपको ये साइन परेशान करते होंगे जब आप बहुत छोटे थे, जब आप, तो आपको सिखाया गया था कि एडिशन का मतलब जब हम दो प्लस तीन करते हैं तो आपको सिखाया जाता था दो लिखा है काउंटिंग, दो लाइनें बनाओ, तीन लिखा है तीन लाइनें बनाओ, अब इन सबको काउंट करो। यानी काउंटिंग आपने सीखी थी बचपन में और काउंटिंग की मदद से एडिशन सीखा था, राइट। अब आपके लिए एडिशन इतना ऑब्वियस हो गया है कि अब आपसे पूछे कि डिफाइन एडिशन, तो आप डिफाइन नहीं कर पाए कि एडिशन तो एडिशन है, क्या डेफिनेशन। तो कुछ ऐसी डिफरेंशिएशन भी है बच्चों। जनरली टीचर्स, खासकर, अ, हम लोग थोड़ा जो ज़्यादा सालों से पढ़ा रहे हैं, हम लोग के लिए डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन उतना ही ऑब्वियस हो गया है जितना आपके लिए एडिशन और सब्ट्रैक्शन है। तो sometimes it becomes difficult for a teacher to reach at the point of view of a student, क्योंकि टीचर के लिए डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का मतलब अरे डिफरेंशिएशन ही तो है, अरे स्लोप ही तो है, बट बच्चा somehow is not able to connect, right. उसी चीज को पूरा करने के लिए आज की क्लास में हम देखेंगे। लेकिन जस्ट जैसे मैंने एक सिमिलरिटी दी कि जैसे एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन है, वैसे ही physics के अंदर ये दो ऑपरेटर और ऐड हो गए, डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन। सबसे पहले हेडिंग डालिए डिफरेंशिएशन कि डिफरेंशिएशन क्या है, आगे डिफरेंशिएशन होता क्या है, right. What, what do you mean by differentiation, what is differentiation, what के बारे में डिटेल में डिस्कस करें। तो अगर मैं सबसे पहले इसके नोटेशन की बात करूं तो डिफरेंशिएशन जब भी लिखा जाएगा तो कुछ इस तरह से लिखा जाएगा। ये स्मॉल डी, बगल में एक वाई लिखा है, फिर एक यहाँ पे अपॉन का साइन है, ये dx, इसको रीड किया जाता है differentiation of y, differentiation of y with respect to x, alright. तो अगर मान लो यहाँ पे ऐसे लिखा होता तो इसको रीड करते हैं डिफरेंशिएशन ऑफ, जो ऊपर लिखा हुआ है उसको डिफरेंशिएट किया जा रहा है विद रिस्पेक्ट टू जो नीचे लिखा हुआ है। तो बच्चों यहाँ पे एक चीज देखने वाली है कि यहाँ पे दो वेरिएबल्स यूज हो रहे हैं, एक y है एक x है, राइट। एक x है एक t है।
आगे आप ऐसे भी देखेंगे, ये यहाँ पे Q है, यहाँ पे T है, यहाँ पे V है, यहाँ पे T है, यहाँ पे टेम्परेचर है, यहाँ पे टाइम है, यहाँ पे टेम्परेचर है, यहाँ पे X है, यहाँ पे वेलोसिटी है, यहाँ पे X है। तो हर जगह एक वेरिएबल ऊपर होगा और एक वेरिएबल नीचे होगा और उसको रीड कहा जाएगा कि डिफरेंशिएशन ऑफ ऊपर वाला वेरिएबल विद रिस्पेक्ट टू नीचे वाला वेरिएबल। ये इसको रीड करने का तरीका है। लेकिन ये है क्या, ये क्या लिखा हुआ है, ये डी क्यू लिखा है बगल में, ये स्मॉल डी का मतलब क्या है और ये डिवाइड किया क्या गया, मतलब हो क्या रहा है। तो देखिए बच्चों, इसका मतलब होता है differentiation of y with respect to, या किसी भी डिफरेंशिएशन का मतलब it is ratio of small changes. Small छोड़ो, सबसे पहले it is ratio of changes. Differentiation का मतलब होता है बच्चों रेशियो। तो ये जो आपने यहां पे dy लिखा है, ये dy जो है ये एक अपॉन dx लिखा है, ये रेशियो है। आप देख सकते हैं ये बीच में लाइन है, मतलब आप कुछ समथिंग अपॉन समथिंग डिवाइड कर रहे हैं, सो इट्स अ रेशियो। ये किसका रेशियो है बच्चों? ये है ratio of changes. Ratio of changes, changes का मतलब है कि जब आपने ये जो dy लिखा और ये जो dx लिखा, ये dy है चेंज इन y और ये dx है चेंज इन x। तो जब आप डिफरेंशिएशन ऑफ ये dy by dx लिखते हैं, ये एक्चुअली में रेशियो है dy और dx का, रेशियो ऑफ चेंजेस। चेंज को हम लोग physics में, चेंज को हम लोग कभी-कभी डेल्टा लिखते हैं बच्चों, चेंज को हम लोग physics में कभी-कभी डेल्टा लिखते हैं। तो ये delta y upon delta x है, that is ratio of changes. उसी डेल्टा को आप d लिख देते हैं। तो physics में जैसे आप लिखते हैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, तो आप लिख देते हैं delta K. Change in position तो आप लिख देते हैं delta x. Change in time तो आप लिख देते हैं डेल्टा टी। तो बेसिकली डिफरेंशिएशन क्या है, इनका रेशियो। तो अगर मैं यहां पे इसको लिखूं delta x upon delta t, तो ये रेशियो ले लिया मैंने चेंजेस का, change in position upon change in time, that is ratio. और इसी चेंज को बच्चों, इसी डेल्टा को हम लोग लिख देते हैं डी।
ये है लार्ज चेंज, और जब चेंज स्मॉल हो, जब चेंज छोटा होता है तो डायमे ये जो डेल्टा है, इस डेल्टा को डी कहा जाता है। That is just name. तो आप देख सकते हैं यही चीज आपकी बन जाती है d x by d t. ये दोनों सेम चीज है, ये लार्ज चेंज है, ये स्मॉल चेंज है। तो differentiation is a ratio, ratio of what? Change. Change इसलिए बोल रहा हूं, it is not x by t, no, it is ratio of change in x upon change in t. It is ratio of small change in x upon small change in time. It's a ratio of change. So I hope it makes sense कि ये जो dx है ये small change in x कहलाया, ये जो dt है ये small change in time कहलाया। और आखिर इससे हम करना चाह, करना क्या चाहते हैं? हम ये देखना चाहते हैं physics में हमारे जितने भी लॉज हैं बच्चों वो चेंजेस के ऊपर ही हैं कि अगर टाइम चेंज हो रहा है तो वेलोसिटी कैसे चेंज होगी, पोजीशन चेंज हो रही है तो पोजीशन के चेंज से वेलोसिटी कैसे रिलेट हो रहा है, एक्सेलरेशन कैसे रिलेट हो रहा है, टेम्परेचर टाइम के साथ कैसे चेंज हो रहा है। तो स्टडी ऑफ चेंजेस ही तो physics है। अगर कोई चीज फिक्स है तो उसकी क्या स्टडी करना, वो कैसे बदल रही है और आगे जाकर के उसकी वैल्यू क्या होगी, कैसे चेंजेस आ रहे हैं और वो चेंजेस किस पर डिपेंड कर रहे हैं, इसी की स्टडी को physics कहते हैं। तो physics के अंदर रेशियो ऑफ चेंजेस एक तरीका है एक चेंज को दूसरे चेंज से रिलेट करने का, जिसका नाम डिफरेंशिएशन। सो आई होप आपको समझ में आया कि अब जब मैं ये लिखता हूं d y by d x, जिसको आप पढ़ते हैं differentiation of y with respect to x, ये एक्चुअली में ratio of change in y upon change in x है, small change in y upon small change in x. That is the perspective you should take in from here. Differentiation का मतलब क्या है? अब <clears throat> जो physics के लॉज हैं, लॉज ऑफ physics, जितने भी physics के लॉज हैं बच्चों वो कहीं ना कहीं calculus से ही डिराइव होके आते हैं। जैसे आप जो लिखते हैं dx by dt, अगर आप ध्यान से देखेंगे dx का मतलब change in position upon change in time, ये वेलोसिटी होता है। dv by dt ये acceleration, dq by dt dt by dt minus dt by dt is k times t minus ts minus dn by dt will be equal to lambda into n. ये जितने भी लॉज हैं, v is equal to L d I by d t, ये सारे जो लॉज ऑफ physics हैं बच्चों, ये सारे डिफरेंशियल के फॉर्म में, हर जगह डिफरेंशिएशन की ये कहीं ना कहीं इक्वेशन आएगी। तो अब आप इसको रीड कैसे करोगे? इसको रीड आप करते हैं differentiation of x with respect to t, जो कि वेलोसिटी होता है। Now let's make a point. X का मतलब पोजीशन है। अगर किसी भी बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, पोजीशन यानी पार्टिकल अपनी जगह चेंज कर रहा है, तो वो मोशन होगा भाई। वो जिस रेट से पोजीशन चेंज हो रही है वो वेलोसिटी कहलाएगी। क्यों? क्योंकि अगर वो स्लोली पोजीशन स्लोली चेंज हो रही है तो मतलब वो स्लो है, पोजीशन जल्दी जल्दी चेंज हो रही है टाइम के साथ तो वो फास्ट है। तो इसके लिए जो टर्म दिया गया rate of change of position with respect to time is called as velocity. So everything is well connected, well ये चेंजेस के रेशियो के भी नाम दिए गए कि dx by dt का नाम वेलोसिटी आज से, dv by dt rate of change of velocity with respect to time, समय के साथ स्पीड कैसे बदल रही है, ये क्या है? ये एक्सेलरेशन, राइट। जैसे एक हल्की कार, एक हल्की कार मतलब मारुति, मारुति 800 और एक बीएमडब्ल्यू, दोनों के अंदर स्पीड अगर दोनों में रेस हो जाए तो बीएमडब्ल्यू जीतती है, क्योंकि बीएमडब्ल्यू के अंदर स्पीड का चेंज जल्दी होता है। Rate of change of speed with respect to time is fast, so we have defined that ratio as acceleration. So every जितने भी physics में आप देखेंगे ये रेशियो ऑफ चेंजेस हैं, इनके नाम दिए गए, इन्हीं के टर्म्स में लॉस लिखे गए। जैसे rate of change of charge with respect to time is called as electric current. हर एक रेशियो के ऊपर एक एक नाम दिया गया और उसी को लॉ बोल दिया गया। And that is how the calculus का एप्लीकेशन physics में चालू हुआ आफ्टर न्यूटन। उनसे पहले calculus नहीं था। He was a great scientist, physicist as well as well as the mathematician. तो आई होप अब आपको समझ में आया एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि आखिर ये डिफरेंशिएशन आखिर क्या है, क्या व्हाट का आंसर मिला कि भाई ये रेशियो है, ratio of changes, it's a ratio of changes. अब समझ में तो आ गया, चलो ठीक है रेशियो, अब क्या करें। Next thing to, uh, study here in it is how, how to differentiate, कैसे इसको अप्लाई करें, how to डिफरेंशिएट। भाई डिफरेंशिएट कैसे करें और ये डिफरेंशिएट किसका होता है, क्या देता है, ये सारी चीजें। So there are rules to differentiate बच्चों, we differentiate, there are rules to differentiate, rules to differentiate. और उन्हीं रूल्स के मैं लिस्ट यहां पे लिख रहा हूं। जैसे सबसे पहला जो रूल होता है पॉलिनोमियल फंक्शंस। अब वापस मैथ्स में आ जाओ बच्चों, ये डिफरेंशिएशन जो है वो एक मैथमेटिकल ऑपरेटर है। मैथमेटिकल ऑपरेटर होने के कारण इस पे मैथमेटिक्स के फंक्शंस का डिफरेंशिएशन होगा। मैथमेटिक्स के जो आपके नंबर्स हैं, मैथमेटिक्स, मैथमेटिकली आप डिफरेंशिएशन को डिस्क्राइब करेंगे। तो मैथमेटिक्स में बहुत सारे फंक्शन होते हैं, हर एक फंक्शन का अपना एक अलग रूल है। सबसे पहले पॉलिनोमियल फंक्शंस, यानी जैसे एक्स स्क्वायर हो गया, वन बाय एक्स हो गया, एक्स क्यूब हो गया, रूट एक्स हो गया, ये सारे जो फंक्शन है ये पॉलिनोमियल कहलाते हैं। इन जनरल इनको लिखा जाता है x raise to power n के फॉर्म में। So we need to learn how to differentiate x raised to power n. Differentiation of x की पावर n होता है बच्चों x की power n plus, uh, sorry, n into x की power n minus 1. That is the simplest rule which you have for a polynomial function. यानी किसी भी पॉलिनोमियल फंक्शन को अगर डिफरेंशिएट करना है तो डिफरेंशिएशन एक मैथमेटिकल टूल है, वो एक मैथमेटिकली फंक्शन को डिफरेंशिएट करता है। तो पॉलिनोमियल फंक्शन अगर आ जाते हैं तो उनके डिफरेंशिएशन को ऐसे इस रूल से सॉल्व करते हैं। इसके अलावा और भी फंक्शंस आएंगे, वो मैं आगे और डील करूंगा। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का अलग रूल है, लॉग और एक्सपोनेंट का अलग रूल है। First of all let us first discuss this rule. जैसे फॉर एग्जांपल डिफरेंशिएशन ऑफ, देखो जरा ध्यान से देखो, यहां पे x लिखा हुआ है और ऊपर अगर मैं x की पावर 100 कर दूं तो तुरंत आपको ये रूल लगाना है, पावर है 100 तो 100 इंटू एक्स की पावर 100 माइनस 1 जो कि हो जाएगा 99। सिंपल है, इसमें कोई भी आ, मुश्किल बात नहीं है, बस आपको समझना है कि ये जो ऑपरेटर है ये इस फंक्शन में लगा और इसने इसको इसमें कन्वर्ट कर दिया। जैसे एडिशन में आप करते थे ना, दो प्लस तीन पांच आ गया ना, पांच लिखने के बाद वो प्लस नहीं लिखा जाता था, तो वैसे ही जब ये ऑपरेटर लगा तो डिफरेंशिएट, इस ऑपरेटर जब लग गया तो ये ऑपरेटर जिसको, ये जो मैंने गोला बनाया इसको मैं ऑपरेटर बोल रहा हूं, ये हट गया और इसने इस फंक्शन को इसमें कन्वर्ट कर दिया। अब यहां पे ऑपरेटर दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। कुछ ऐसे विजुअलाइज कर, जैसे अगर मैं डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स क्यूब पूछूं तो यहां पे आ जाएगा बच्चों सीधा सीधा रूल लगाओ, ये ऑपरेटर इस एक्स क्यूब में लगा और इस एक्स क्यूब को चेंज कर देगा थ्री इंटू एक्स की power three minus one, that is three x square. Operator जैसे डिफरेंशिएशन ऑफ रूट एक्स, अब रूट एक्स में पावर डायरेक्टली नहीं दिख रही है, तो रूट का मतलब होता है बच्चों एक्स की पावर हाफ। अब इस डिफरेंशिएशन को इस ऑपरेटर पे लगाइए and you will get n। सबसे पहले बाहर लिखना है n, यानी n यहां पे हाफ है तो हाफ इंटू एक्स की power n minus one. Half में से वन घटाएंगे तो माइनस हाफ आता है, so this becomes one by two into x की power minus half. Alright, minus power का मतलब है डिनोमिनेटर में ले जाओ और हाफ का मतलब है कि रूट, तो ये हो जाएगा one upon two root x. I hope आपको ये पता है मीनिंग, माइनस पावर अगर हो जाए तो वो टर्म को नीचे ले जाते हैं। अब यहीं पे अगर मैं आपसे पूछूं what is the differentiation of one by x square, right, तो one by x square differentiation में बच्चों ये एक्स स्क्वायर डिनोमिनेटर में नीचे लिखा हुआ है, तो सबसे पहले इसको ऊपर लाओ, उसके बाद रूल लगाओ, तो ये हो जाएगा एक्स की पावर माइनस टू। अब रूल लगाइए इस पे, तो यहां से ही आ जाएगा, then when you differentiate this, this becomes minus two into x की power minus two minus one, so this becomes minus two तो मल्टीप्लाई हो गया एक्स की पावर माइनस थ्री, राइट। इस चीज को आप फर्दर लिख सकते हैं, माइनस थ्री पावर का मतलब है माइनस टू और नीचे एक्स का हो गया cube. Alright, very simple. जैसे देखिए डिफरेंशिएशन ऑफ, अगर मैं आपसे बोलूं वन बाय एक्स, तो वन बाय एक्स डिफरेंशिएशन का मतलब क्या हुआ? सबसे पहले इस एक्स को न्यूमरेटर में लेकर के आइए, सो डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स की पावर माइनस वन। अब यहां पे डिफरेंशिएट कर दीजिए, जो पावर है वो माइनस वन है तो माइनस वन बाहर आ जाएगी, एक्स की power minus one minus one, so that becomes minus x की पावर माइनस टू। माइनस टू का मतलब हो जाएगा डिनोमिनेटर में स्क्वायर, यानी minus one by x square. दो तीन चीजें बच्चों यहां चल रही हैं, वो एक एक स्टेप में अगर आपको किसी में भी अगर डाउट है ना, यहां से ये कैसे आया, ये चार स्टेप हैं। टीचर के लिए, मेरे लिए ये आंसर बताना इजी हो सकता है, लेकिन आपके लिए नहीं है बच्चों, जब तक आपकी इसमें प्रैक्टिस नहीं है। अगर आपको इसमें हल्का सा भी डाउट आ रहा है किसी भी स्टेप में, ये एक अलग स्टेप है, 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 ये चार स्टेप लगती हैं इसमें, और जब तक वो बिल्कुल क्लियरली बिल्कुल आपको पता ना हो तब तक जनरली दिक्कत आती रहती है। I hope आपको ये समझ में आ रहा है। मैं अभी एक क्वेश्चन और देता हूं, और जैसे जैसे आप ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी बढ़ेगी वैसे वैसे आप इसमें अच्छा करना चालू करेंगे। जैसे ये, अब सबसे पहली स्टेप है इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में देखना, फिर उसके बाद दूसरी स्टेप है डिफ्रेंशिएट करना, फिर तीसरी स्टेप है वो जो पावर है उनको मैनेज करना, एंड चौथी स्टेप में उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में वापस लिखना। यानी पहले आप इसको कन्वर्ट करते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में और उसके बाद वापस उसको रिकन्वर्ट करते हैं। तो पहली स्टेप में आप देख सकते हैं बच्चों, मैं इस x को न्यूमरेटर में ले जाऊंगा, तो यहां पे ये जो x है इसको न्यूमरेटर में ले जाते हैं। So this is differentiation of x को न्यूमरेटर में ले गए और पावर हाफ नहीं, अब माइनस हाफ हो जाएगी, रूट का मतलब हाफ है और न्यूमरेटर में ले गए, नीचे से उठा के ऊपर ले गए तो माइनस हाफ। अब है रूल लगेगा, अब लगेगा डिफरेंशिएशन का रूल, जिसमें हम लोग कहते थे x की पावर n का डिफरेंशिएशन n इंटू x की पावर n माइनस वन होता है। तो n यहां पे माइनस हाफ है तो n इंटू x की पावर n माइनस वन। ये जो यहां से दूसरी स्टेप जो लिखी हमने बच्चों, ये लगाया calculus का डिफरेंशिएशन का रूल। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। ये सेकंड स्टेप, पहली स्टेप में हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट किया, दूसरी स्टेप में रूल लगाया। कौन सा रूल? कि x की पावर n का जो डिफरेंशिएशन है, x की पावर n का जो डिफरेंशिएशन है वो x की power n minus n into x की पावर n माइनस, ये रूल है, ये डिराइव नहीं किया, ये हम लोग यूज कर रहे हैं directly, right. Then third step is बच्चों, अब इसको थोड़ा इसकी शक्ल सुधारनी है, ये सारे ऐड करो इनको, तो ये हो जाएगा माइनस हाफ इंटू एक्स की पावर, आप देखेंगे तो यहाँ पे हो गया माइनस थ्री बाई टू, ये हो गया। वैसे तो यहां से आंसर आ गया, लेकिन मैं इसको और आगे ले आता हूं, इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, ये हो जाता है minus one upon two x की power three by two, right. तो चार स्टेप वाला प्रोसेस है, कहने को आसान लगता है बट आई गेस अब आपके लिए आसान हो गया होगा, पहले ही आसान नहीं था। आइए आगे चलते हैं। इसके अंदर ये जो रूल नंबर वन है, इसके अंदर let's add second rule. Association का मतलब ये है बच्चों कि अगर आप डिफरेंशिएट करते हैं दो फंक्शन को, let's say f one x plus f two x, ये ऐड भी हो सब्ट्रैक्ट भी हो, तो आप इन दोनों फंक्शन को डिफरेंशिएट सेपरेटली कर, कर सकते हो और बाद में ऐड कर सकते हो। यानी this is differentiation of f one x plus differentiation of f two x. This is called as association, कि आप अपनी मर्जी से दोनों को अलग-अलग ले जा सकते हो। याद रहे ये सिर्फ प्लस और माइनस के लिए ट्रू है बच्चों। ये रूल अगर ये दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे थे f one x into f two x, तब ये रूल नहीं लगता। तब ऐसा नहीं कर सकते कि अच्छा F1 को डिफरेंशिएट कर दो और फिर उसके बाद F2 को डिफरेंशिएट कर दो ना, ये मल्टीप्लिकेशन ये गलत है। ये मैंने जानबूझ करके लिखा है बच्चों की ये जो रूल है समझ में आया कि आखिर हो क्या रहा है भाई, ये तो ऑब्वियस लगता है बट इतना ऑब्वियस नहीं है। ये प्रोडक्ट में अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हो तो ये एसोसिएशन फॉलो नहीं करता, it is only valid for addition and subtraction. अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो आप उन दोनों को अलग-अलग डिफरेंशिएट करके मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ एडिशन में आप ये चीज कर सकते। ऑलराइट, तो ये एडिशन के अंदर अगर अपने पास एक से ज्यादा फंक्शन एक साथ आ जाएँ तो हम उन दोनों को अलग-अलग डिफरेंशिएट कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हमें डिफरेंशिएट करना पड़ गया x square plus x cube को, x cube plus x square को, तो आप इन दोनों को अलग-अलग डिफरेंशिएशन कर सकते हो, इन दोनों का अलग-अलग डिफरेंशिएशन आ जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन यानी this will become differentiation of x square plus differentiation of x cube, ये दोनों अलग-अलग तरीके से डिफरेंशिएट किए जा सकते हैं। ऋषभ का आया है कि sir motion in a plane कब पढ़ाएँगे? मोशन इन अ प्लेन बेटा हम लोग पढ़ाएँगे जब अपना ये calculus खत्म हो जाएगा उसके बाद, राइट। वैसे तो आपको पूरा सिलेबस कराया जाएगा जब हम जनवरी में क्रैश कोर्स स्टार्ट करेंगे, उसमें हम लोग स्टार्टिंग से पहले चैप्टर से लेकर के आखिरी के चैप्टर तक पूरा 90 दिनों में उस कोर्स को खत्म करेंगे, एक एक जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें, राइट। आप इसमें लिंक में आप, अ, ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अभी जो ये लेक्चर्स चल रहे हैं ये बेसिक मैथ के ऊपर चल रहे हैं, राइट। अभी जो इस महीने खासकर ये सारे लेक्चर चलेंगे जिसमें हम लोग कुछ जो physics के मैथमेटिकल जो कॉन्सेप्चुअल टॉपिक्स हैं उनका रिवीजन चल रहा है। जैसे ये चीजें खत्म होगी we will start from the first chapter from the basic and will cover that as in the form of crash course, question testing सब कुछ आपको मिलेगा, राइट। तो बस एक, एक, अ, अभी कुछ, अ, महीनों, अ, एक महीने की बात है जिसमें हम लोग बेसिक लेक्चर्स खत्म करके will start from the basic, जहां पे वो सारे चैप्टर आपके होंगे। I hope आपको जवाब मिल गया है। अभी तो हम लोग जल्दी जल्दी फटाफट ये डिस्कस कर रहे हैं calculus. तो मैंने ये कहा कि एसोसिएशन रूल ये होता है कि आप दोनों को अलग-अलग डिफरेंशिएट कर दो। अब यहां पे फिर से वही रूल लगा दो, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू इंटू एक्स की पावर टू माइनस वन प्लस यहाँ पे थ्री इंटू एक्स की power three minus one, so this will become two x plus three x square in this case. Alright, जैसे देखिए नेक्स्ट डिफरेंशिएशन ऑफ, अगर मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि, अ, <clears throat> one by x minus one by x square, इसको डिफरेंशिएट करके बताओ, तो अगेन आपके लिए ये एक्चुअली में दो डिफरेंशिएशन है। This is differentiation of one by x minus differentiation of one by x square. अब इनको दोनों को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ये हमने पिछले ही क्वेश्चन में देखा था, वन बाय एक्स का differentiation, one by x square भी किया था। जरा देखिए, तो वन बाय एक्स का डिफरेंशिएशन हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, minus one by x square था, और वन बाय एक्स स्क्वायर का differentiation minus two by x cube था। तो I am using that only. The point is you understood the association law. This is minus one by x square and this was minus of minus two by x cube. ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो this answer will be minus one by x square plus two by x cube, right. तो association rule is quite simple, I hope it is clear to you. Now let's proceed to other rules. Rule number 2, trigonometric functions. Differentiation of sin x, differentiation of cos x, बस ये याद रखना है बच्चों, इसमें बहुत डिटेल में नहीं घुसेंगे। डिफरेंशिएशन ऑफ tan x, तीन ये याद रखना है, साइन का याद रखना है, कॉस का याद रखना है और टेन का याद रखना है। आप कई लोगों को पता भी होगा, बट फिर भी रिवीजन के लिए, साइन का कॉस होता है, कॉस का माइनस साइन एक्स होता है, टेन का सेक स्क्वायर एक्स होता है। So this is for rule 2 is for trigonometric functions. तो कई बार हमारे physics में एस एच एम, ए सी वगैरह में साइन कॉस के फंक्शन आते हैं, उनको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है, इसलिए ये रूल हमने लिखे। तो इसके अंदर बच्चों differentiation of L N x log with base is called as L N x, differentiation of e raise to power x, इसमें दो ही रूल हैं, बड़े सिंपल है बच्चों। ये तो वन बाय एक्स हो जाता है और ये सेम रहता है e। E is basically called as natural constant, इसकी वैल्यू होती है लगभग 2.7 के अप्रॉक्स। नेचुरल कांस्टेंट कहते हैं बच्चों। दुनिया में कुछ बड़े अच्छे नंबर हैं, जैसे एक जीरो है, एक वन है, एक पाई है, एक ई है और एक आयोटा है जिसको रूट ऑफ माइनस वन कहते हैं। तो ये पाँच नंबर मैथ्स के अंदर बड़े स्पेशल नंबर की कैटेगरी में आते हैं। जीरो, वन, पाई और ये जो ई है इसको नेचुरल नंबर कहा जाता है। ये नेचुरल नंबर क्यों कहा जाता है ये आप जाकर के एक बार गूगल में देखिएगा, आपको पता चलेगा कि ये ई आखिर ये 2.7 अजीब सा जो नंबर है ये क्या है, क्यों है। हम लोग ये ई हमारे लिए बड़ा काम का है क्योंकि ई की पावर को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वही आ जाता है। आप मान के चलिए कि यही इसकी खासियत है कि ई की पावर एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ई की पावर एक्स ही आ जाता है। अगर आप differentiation of टू की पावर एक्स को करेंगे तो ये टू की पावर एक्स नहीं होता। डिफ्रेंसिएशन ऑफ फाइव की पावर एक्स को करेंगे तो ये फाइव की पावर एक्स नहीं होता, लेकिन डिफ्रेंसिएशन ऑफ ई की पावर एक्स करेंगे तो ई की पावर एक्स ही होता है। यही ई की खासियत है। ठीक, चलिए, तो ये डिफरेंशिएशन के बेसिक रूल्स थे। अब इसके अंदर एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है जो हमें समझना पड़ेगा बच्चों, वो है चेन रूल। चेन रूल क्या है और क्यों यूज करना पड़ता है, let us try to understand. जब आप डिफरेंशिएट करते हैं किसी फंक्शन को, जैसे यहाँ पे मैंने x की पावर एक्स स्क्वायर लिखा था और x लिखा था, तो फटाक से आपने इसका आंसर टू एक्स लिख दिया, राइट। अच्छा, अगर यहाँ पे डिफरेंशिएशन ऑफ टी स्क्वायर लिखा हुआ है तो नीचे भी बच्चों टी स्क्वायर है तो यहाँ पे भी टी आना चाहिए, तब आप इसको टू टी लिख पाएंगे। अगर यहाँ पे डिफरेंशिएशन ऑफ वाई स्क्वायर कर रहे हैं तो नीचे वाई होना चाहिए और आप ये टू वाई लिख पाएंगे। यानी पॉइंट ये है, जिसका फंक्शन होना चाहिए उसी का डिफरेंशियल होना चाहिए, जिसका फंक्शन होना चाहिए उसी का डिफरेंशियल, यानी जो फंक्शन आप डिफरेंशिएट कर रहे हैं उसी का dy, dx या dt लिखा होना चाहिए। लेकिन अगर नहीं लिखा हुआ तो क्या होगा? अगर नीचे कोई अलग आ गया, जैसे what if, what is differentiation with respect to t of x square, what is differentiation of t square with respect to x, what is differentiation of y square with respect to x, इन सब के आंसर क्या होंगे बच्चों? तो जब भी वेरिएबल नीचे अलग हो और ऊपर अलग हो, नीचे यहां तो सब में सेम दिख रहा है, लेकिन इन सब में अगर आप ध्यान से देखेंगे ऊपर x लिखा है नीचे t, अलग अलग वेरिएबल आ गए, ऊपर t स्क्वायर है नीचे x का फंक्शन है, ऊपर y का फंक्शन नीचे x का है, तब हमें बच्चों लगाना पड़ता है चेन रूल। चेन रूल क्या कहता है? कुछ नहीं कहता, simple as it is differentiate कर दो ऊपर वाले फंक्शन को two x into d x by d t, ये एक एक्स्ट्रा टर्म लिख दो। जरा देखो बच्चों, यहां पे दोनों सेम सेम थे तो कोई एक्स्ट्रा टर्म नहीं आया, लेकिन अगर अलग अलग हो गए तो एक एक्स्ट्रा टर्म आता है, एक्स्ट्रा टर्म। ये जो एक्स्ट्रा टर्म आता है इसी को चेन रूल कहते हैं। So whenever there are different variables in calculus, so then you have to use this extra term dx by dt. जैसे इस केस में हो जाएगा बच्चों ये 2t into dt by, sorry, dx इस केस में हो जाएगा two y into d y by d x. तो तीनों में बच्चों एक एक्स्ट्रा टर्म आया और वो देखो क्या आ गया, यहां पे टी बाय एक्स आ गया, वहां पे वाई बाय एक्स आ गया, वहां पे एक्स बाय टी आ गया, d x by d t, d t by d t. ये this rule is called as chain rule. Alright, आइए इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करते हैं तो थोड़ा सा और क्लियरिटी आएगी। जैसे एग्जांपल नंबर थ्री, तो इसको जब डिफरेंशिएट करूंगा बच्चों तो साइन फंक्शन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सीधा कॉस ओमेगा टी, यही होता है। लेकिन इसके साथ आप देख सकते हैं यहां पे t लिखा हुआ है और यहां पे t नहीं, t के साथ कुछ मल्टीप्लाइड है। So this becomes differentiation of वो जो भी चीज अंदर लिखी हुई है ओमेगा टी। तो ओमेगा टी में ओमेगा कांस्टेंट है, कांस्टेंट तो बाहर आ जाते हैं, dt by dt, तो ये हो जाएगा बच्चों this becomes cos of omega t into omega बाहर आ गया और ये हो गया dt by dt। dt dt दोनों ही सेम है तो dt dt कट के वन हो गए, यानी ये बन गया omega into cos of omega t। तो ये काफी जगह ये अंदर के कांस्टेंट्स, यानी कुछ ऐसा फील हो रहा है जैसे वो अंदर के कांस्टेंट बाहर आ गए, ये वाला टर्म बाहर मल्टीप्लाई हो गया एक्स्ट्रा। जैसे डिफरेंशिएशन ऑफ अगर मैं कॉस ओमेगा टी बोलूं तो कॉस का डिफरेंशिएशन आपको पता है माइनस साइन होता है, minus sine omega t into, अब अंदर वाले टर्म का डिफरेंशिएट कर दो, ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन जस्ट ओमेगा रह जाएगा तो इनटू ओमेगा। जैसे differentiation of e raise to power five x अगर लिखा हुआ है तो e raise to power x का डिफरेंशिएशन वही हो जाएगा, याद रहे एज इट इज लिखना है, फाइव एक्स, फाइव एक्स लिखा तो फाइव एक्स, लेकिन into differentiation of five x, five x में फाइव बाहर आ जाएगा, so it becomes five into e raise to power five x. This is called as chain rule. Chain rule और भी कई जगह यूज होता है, जैसे आपसे पूछा जाए if volume of a sphere is increasing at rate 2 pi meter cube per second, find rate of change of its radius when the radius is 10 centimeter. अब जैसे ये क्वेश्चन आ गया, now try to determine this. सबसे पहले क्या लिखा हुआ है बच्चों, ये जरा आराम से करते हैं, पहले रीड कर लो। सबसे ऊपर लिखा हुआ है देखो, volume of a sphere, sphere का volume, volume of a sphere is four by three pi R cube होता है। इसको लेट अस से वी कह देता हूं। पहले तो ये पता होना चाहिए वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है। दूसरी चीज यहां पे कह रहा है इंक्रीजिंग एट रेट, इसका मतलब क्या है बच्चों, इस चीज से ये डिटरमिन करना है आपको कि वो क्या देना चाह रहा है। देखो जरा, 2 मीटर क्यूब पर सेकेंड, यानी टाइम के साथ, यानी वो ये दे रहा है rate of change of volume with respect to time is 2 pi. अब वो यूनिट लिखने की जरूरत नहीं है, metre cube per second is just the unit. वो रेट ऑफ चेंज देखते ही वहां समझ में आया, अच्छा ऊपर v लिखा है नीचे t, dv by dt की वैल्यू 2 पाई है। समझ में आ रही बात? तो ये हमारी पहली चीज हुई, ये हमें गिवन है ये डेटा, और निकालना क्या है, find rate of change of its radius, ratio of change of radius dr with dt, यानी हमें dr बाय टाइम के साथ ये निकालना है जब रेडियस की वैल्यू 10। तो dv by dt rate of change of volume दे रखा है, dr बाय dt पूछा है। अब r और v में ये रिलेशन होता है, तो आप खुद ही सोच सकते हैं अगर मैं v की वैल्यू अगर मैं r के टर्म्स में चाहता हूं तो यहां v की जगह ये r का ये, ये डाल दूंगा तो क्या आ जाएगा बच्चों, देखो यहां पे v की जगह ये डाल दो तो ये क्या बन जाएगा, ये, ये इस तरह से रीड करेंगे कि नीचे t लिखा रहने दो, वॉल्यूम की जगह v की जगह ये v का फॉर्मूला डाल दो, ये हो जाएगा four by three pi R cube.
जो कांस्टेंट टर्म है फोर और पाई और ये, इनको बाहर ले आओ। कांस्टेंट टर्म को बेटा बाहर ले आओ, ये फोर बस अंदर आर क्यूब रहेगा, ये फोर पाई बाय थ्री बाहर हो गया। जरा देखो ये वही आ गया ना जो जस्ट अभी हमने सीखा है, differentiation of r cube. R cube का डिफरेंशिएशन आपको पता होता है, वो होता है थ्री आर स्क्वायर। लेकिन अब यहां पे कैच है बच्चों, नीचे है टी ऊपर है आर, तो एक आर बाई टी यानी d r by d t बचेगा ये, और यही हमसे पूछा है। यानी जो dv बाई डी टी आपने लिखा, dv बाई डी टी की वैल्यू बन गई three r square into d r by, ये four r by three by pi भी लिखना ना भूलें, four r by three pi भी आएगा नीचे, constant term sorry four by three pi into four by three pi जो हमने पहले बाहर लिख दिया था ना, उस कांस्टेंट को लिखना ना भूलें। आपने इसको डिफ्रेंशिएट करके ये लिखा था, ये कांस्टेंट एज इट इज आ जाएगा। और इस चीज की वैल्यू आपको दे रखी है बच्चों, इस चीज की वैल्यू आपको दे रखी है टू पाई। ऑलराइट, तो यहां से सॉल्व कर देते हैं इसको, तो यहां से d r by d t की वैल्यू आ जाएगी। तो ये थ्री से इस टर्म को छोड़ करके बाकी सारे टर्म उधर ले जाओ, तो वो हो जाएगा two by four r square. तो टू से ये टू हो गया, so that is d r by d t will become one by two r square. R की वैल्यू टेन सेंटीमीटर दे रखी है, तो टेन का स्क्वायर कर दोगे तो वो हो जाएगा hundred, so that becomes one by two hundred centimetre. अब यूनिट लिख दो d r by d t, r का मतलब centimetre per second, this will be your d r by d t, right. तो चेन रूल भी यूज हो गया, डेफिनेशन भी यूज हो गई और डिफरेंशिएशन का वो पॉलिनोमियल का रूल भी यूज हो गया। ये एक चीज नहीं है बच्चों, ये बहुत सारी चीजें यूज हो रही हैं, इसीलिए इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है। एक भी स्टेप में डाउट रहा तो वो कहानी खत्म। आइए एक और क्वेश्चन देता हूं इसमें।
If the radius of circle is increasing at rate 2 centimeter per second, then the rate of change of its area with respect to time when r is equal to 1 by pi. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं calculus, calculus का एप्लीकेशन, calculus का physics के अंदर मीनिंग, calculus के टर्म्स को रिलेट करना, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए जरा यहाँ पे एक बार ध्यान से क्या बोल रहा है, the radius of circle is increasing at rate this. Unit देख करके समझ में आना चाहिए क्या लिखा हुआ है, सेंटीमीटर पर सेकेंड, यानी गिवन है आपको बच्चों सेंटीमीटर पर सेकेंड, ऊपर सेंटीमीटर नीचे पर सेकेंड, ये डेल्टा मतलब वही है change. This is given to you as 2, इसकी वैल्यू 2 लिखिए, यूनिट भी लिख दो चाहे, सेंटीमीटर्स पर सेकेंड। पूछ हमसे क्या रहा है, the rate of change of its area. तो सबसे पहले सर्कल का एरिया क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, पाई आर स्क्वायर। इसका रेट ऑफ चेंज पूछ रहा है, यानी हमसे ये पूछ रहा है what is D A by D T. Unit देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड लिखा हुआ है। तो rate of change of area with respect to time यानी D A by D T will be equal to, तो यहाँ पे D A by D T area की जगह पाई आर स्क्वायर डाल दीजिए। अब इसको डिफरेंशिएट करो, अब आपको ये आर एक वेरिएबल दिखना चाहिए और टी एक वेरिएबल दिखना चाहिए, पाई एक कांस्टेंट दिखना चाहिए। तो पाई बाहर आ गया और ये बन गया d by d t, rate of change of r square and differentiation of r square with respect to time t. फिर से वही वेरिएबल अलग है, ऊपर आर है नीचे टी है, तो this becomes pi into two r into d r by d t. देखो बच्चों, आर स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू आर हो गया, फिर चेन रूल लगा करके मैंने एक टर्म और लिखना पड़ा d r by d t, ये होगा rate of change of area. तो d A by D T की वैल्यू ये निकल के आई। अब हमें पाई की वैल्यू पता है, 2 पता है, आर पता है और d r by D T सब कुछ पता है, वैल्यू डाल दो यहाँ पे। So that will become 2 pi r, किस आर पे पूछ रहा है, 1 बाय पाई। अच्छा, d r by D T rate of change of radius क्या दे रखा है, 2, खत्म हो गया। तो यहां से इसको कट कर देंगे तो आंसर आपका आ जाएगा 2 into two that is 4। Unit हो जाएगी d A by D T की सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी।
आई होप आपको समझ में आया बच्चों। थोड़ा सा ये डिफिकल्ट चीज़ें ज़रूर है, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा सा केयरफुली देखेंगे, थोड़ा सा केयरफुली अगर ऑब्जर्व करेंगे तो ये आपके लिए एक आसान और एक इंपॉर्टेंट चीज़, इंपॉर्टेंट लर्निंग होगी। तो आइए एक बार फिर से समराइज करते हैं। आज की क्लास में हम लोगों ने क्या देखा बच्चों? आज की क्लास में हमने डिफाइन किया calculus में कि calculus के अंदर दो चीज़ें हैं, डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन। डिफ्रेंसिएशन का हमने बच्चों मीनिंग देखा कि भाई rate of ratio, rate of changes, ratio का चेंज, रेशियो ऑफ चेंजेस होता है। रेट ऑफ चेंज का मतलब रेशियो ऑफ चेंजेस, राइट। फिर उसके बाद हमने इसके कुछ रूल्स देखे। रूल्स में हमने पॉलिनोमियल फंक्शन को डिफरेंशिएट किया, फिर हमने उसके बाद एसोसिएशन लॉ देखा, फिर हमने उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल फंक्शंस के रूल्स लिखे, और फिर हमने चेन रूल को देखा। चेन रूल के बाद हमने एप्लीकेशन पे आ गए कि किस तरह से physics के अंदर ये अप्लाई होता है अलग-अलग केसेस में, राइट। तो calculus अभी खत्म नहीं हुआ है। अगली क्लास में हम लोग इसी calculus के ग्राफ को, इसके ग्राफिकल मीनिंग को डिस्कस करेंगे, इसको मोशन इन अ वन डी से रिलेट करेंगे। तो अगली क्लास का नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। ये जो आपके सामने लिंक आई है, इनमें आप जाके देख सकते हो। इन चैनल्स के अंदर सारे टाइम टेबल और आगे क्या होने वाला है, पुराना क्या हुआ है, पुराने वीडियोस क्या हैं और हम लोग क्या करा रहे हैं और कैसे physics में हेल्पफुल है, you can go and watch. So thank you so much. Will meet.